जीके मस्ती एमएस में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। राजनीति विज्ञान के तहत हम लोगों ने संविधान के बाईसों भाग कंप्लीट कर लिए बारी बारी से। आज हम तुम लोगों को महत्वपूर्ण संविधान संशोधन का, महत्वपूर्ण संविधान संशोधन अधिनियम का पहला वीडियो अपलोड करने जा रहे हैं, जिसमें शुरुआत के आप 21 संशोधन अधिनियम देखेंगे। संविधान के जो शुरुआत के 21 संविधान संशोधन हैं, तो देर ना करते हुए देखते हैं पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे में जो हुआ था। इस संशोधन अधिनियम द्वारा अनुच्छेद 15, 19, पचासी, सत्तासी, एक सौ चौहत्तर, एक सौ छिहत्तर, तीन सौ चौदह, तीन सौ बयालीस, तीन सौ चौहत्तर और तीन सौ छिहत्तर में संशोधन किए गए। पंद्रह, उन्नीस, पचासी, सत्तासी, एक सौ चौहत्तर, एक सौ छिहत्तर, तीन सौ चौदह, तीन सौ बयालीस, तीन सौ चौहत्तर और तीन सौ छिहत्तर में संशोधन किए गए तथा दो नए अनुच्छेद इकतीस का तथा इकतीस खा और नवी अनुसूची को संविधान में जोड़ा गया। पंद्रह, उन्नीस, पचासी, सत्तासी, एक सौ चौहत्तर, छिहत्तर, तीन सौ चौदह, तीन सौ बयालीस, तीन सौ चौहत्तर, तीन सौ छिहत्तर में संशोधन किए गए और अनुच्छेद ती इकतीस का और इकतीस खा और नवी अनुसूची को संविधान में जोड़ा गया। इस संशोधन अधिनियम द्वारा किए गए मुख्य प्रावधान निम्नलिखित हैं। जैसे पहला प्रावधान किया गया अनुच्छेद इकतीस का, अनुच्छेद इकतीस का को जोड़कर जमींदारी प्रथा के उन्मूलन को वैधानिकता प्रदान की और अनुच्छेद इकतीस खा जोड़कर यह प्रावधान किया गया कि संविधान की नवी अनुसूची में शामिल किए गए अधिनियमों की वैधानिकता को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। अनुच्छेद इकतीस का को जोड़कर जमींदारी प्रथा का उन्मूलन वैधानिक प्रदान किया गया और खा में संविधान की नवी अनुसूची में शामिल किए गए अधिनियमों को वैधानिकता को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। अनुच्छेद उन्नीस टू में संशोधन करके लोक व्यवस्था, विदेशी राज्यों से मैत्री संबंध तथा अपराध के उद्दीपन के आधार पर वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर रोक लगाई गई। उन्नीस टू में संशोधन करके लोक व्यवस्था, विदेशी राज्यों से मैत्री संबंध तथा अपराध के उद्दीपन के आधार पर वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर रोक लगाई गई।
अनुच्छेद पंद्रह चार को जोड़कर, पंद्रह चार को जोड़कर सामाजिक तथा शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े हुए लोगों के संबंध में विशेष कानून निर्माण हेतु राज्य को अधिकार दिया गया। पंद्रह चार को जोड़कर सामाजिक तथा शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े हुए लोगों के संबंध में विशेष कानून निर्माण राज्य का अधिकार दिया गया। तो ये तो पहला संशोधन हुआ। दूसरा संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बावन में आया। इस संशोधन अधिनियम द्वारा अनुच्छेद इक्यासी एक और खा में संशोधन करके उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना के आंकड़ों के आधार पर लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या निश्चित की गई संविधान संशोधन दो के द्वारा अनुच्छेद इक्यासी का में संशोधन करके, जब उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना के आंकड़ों के आधार पर लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या निश्चित की गई। संविधान तीसरा संशोधन अधिनियम, संविधान तीसरा संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ चौवन में हुआ। कब हुआ? उन्नीस सौ चौवन में। इस अधिनियम द्वारा संविधान की सातवीं अनुसूची की तीसरी सूची यानी समवर्ती सूची की प्रविष्टि तैंतीस में विस्तार किया गया। सातवीं अनुसूची की तीसरी सूची समवर्ती सूची की प्रविष्टि तैंतीस में विस्तार किया गया, जिससे आवश्यकता पड़ने पर संघ सरकार आवश्यक वस्तुओं के उत्पादन, आपूर्ति तथा वितरण के संबंध में कानून बना सके। तो ये तो तीसरा संशोधन हुआ। संविधान का चौथा संशोधन अधिनियम 1955 में हुआ। इस संशोधन द्वारा अनुच्छेद इकतीस इकतीस का तथा 305 में संशोधन करके यह व्यवस्था की गई कि यदि राज्य सार्वजनिक प्रयोजन के लिए कानून द्वारा किसी व्यक्तिगत संपत्ति के अर्जन के लिए प्रतिकर निर्धारण का अधिकार प्राधिकारी को प्रदान कर दे तो प्राधिकारी द्वारा निर्धारित प्रतिकर को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। इकतीस का तथा 305 में संशोधन करके यह व्यवस्था की गई कि यदि राज्य सार्वजनिक प्रयोजन के लिए कानून द्वारा किसी व्यक्तिगत संपत्ति के अर्जन के लिए प्रतिकर निर्धारण का अधिकार प्राधिकारी को प्रदान कर दे तो प्राधिकारी द्वारा निर्धारित प्रतिकर को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। तो ये संविधान का चौथा संशोधन था। संविधान का पांचवा संशोधन 1955 में हुआ। इस संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद तीन में संशोधन करके यह व्यवस्था की गई कि राज्यों की सीमा में परिवर्तन करने के संबंध में राज्य विधानसभा को अपनी राय प्रकट करने का जो अधिकार संविधान द्वारा प्रदत्त है, उसके बारे में राय प्रकट करने का समय राष्ट्रपति द्वारा निश्चित कर दिया जाए। और यदि राष्ट्रपति द्वारा विहित समय सीमा के अंतर्गत राज्य विधानसभा अपनी राय ना दे तो, तो संसद उस संबंध में कानून बना सकती है। ये अनुच्छेद तीन में संशोधन किया गया पांचवें संशोधन अधिनियम द्वारा 1955 में। अब संविधान संशोधन छठवां हुआ 1956 में। इसके द्वारा संविधान की सातवीं अनुसूची की प्रथम सूची यानी संघ सूची में संशोधन करके एक नई प्रविष्टि बानवे का को जोड़ा गया। तीसरे संशोधन में समवर्ती सूची में प्रविष्ट करके तैंतीस में विस्तार किया गया और इसमें प्रथम सूची यानी संघ सूची में संशोधन करके एक नई प्रविष्टि बानवे का को जोड़ा गया और इसके द्वारा केंद्र को अंतरराज्यिक क्रय तथा विक्रय के संबंध में कानून बनाने का अधिकार दिया गया। इसके अतिरिक्त इस संशोधन द्वारा उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि की गई छठवें संशोधन द्वारा, तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को उच्चतम न्यायालय में वकालत करने की अनुज्ञा दी गई। तो ये तो छठवां संशोधन अधिनियम हुआ। संविधान संशोधन सातवां अधिनियम 1956 में ही हुआ। सातवें संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान की प्रथम अनुच्छेद सूची में संशोधन करके राज्यों को चौदह राज्यों तथा छह संघ राज्य क्षेत्रों में पुनर्गठित किया गया। चौदह राज्यों और छह संघ राज्यों में पुनर्गठित किया गया। संविधान का आठवां संशोधन अधिनियम 1960 में हुआ। संविधान का आठवां संशोधन अधिनियम 1960 में हुआ। अनुसूचित जाति एवं जनजाति को आरक्षण व्यवस्था में विस्तार और आंग्ल भारतीय प्रतिनिधि को लोकसभा एवं विधानसभाओं में 10 वर्ष के लिए वृद्धि अर्थात 1970 ईस्वी तक बढ़ा दिया गया आठवें संशोधन अधिनियम द्वारा 1960 में। संविधान का नवा संशोधन अधिनियम 1960 में हुआ। नवा संशोधन अधिनियम 1960 में हुआ। इस संशोधन द्वारा भारत पाकिस्तान के मध्य भूमि हस्तांतरण के लिए किए गए समझौते को कार्यान्वित करने के लिए भारत के भूभाग को हस्तांतरित करने का अधिकार दिया गया। भारत के भूभाग को हस्तांतरित करने का अधिकार दिया गया। ये तो नवा संशोधन अधिनियम था। अगला है दसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1961।
तो दसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1961 के अंतर्गत भूतपूर्व पुर्तगाली अंतः क्षेत्रों दादरा एवं नगर हवेली को 1961 में दादरा एवं नगर हवेली को भारत में सम्मिल कर उन्हें केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दे दिया गया संविधान संशोधन दसवें द्वारा 1961 में। संविधान का ग्यारहवां संशोधन अधिनियम 1961 में ही आया। इसमें राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के चुनाव को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती कि निर्वाचन मंडल अपूर्ण है और ना उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाना आवश्यक कर दिया गया। तो ये दो प्रावधान किए गए ग्यारहवें संशोधन द्वारा 1961 में कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती कि निर्वाचन मंडल अपूर्ण है और ना ही उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाना आवश्यक है। उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाना आवश्यक है, ये कर दिया गया। बारहवां संशोधन हुआ उन्नीस सौ बासठ में। बारहवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के द्वारा गोवा, दमन तथा दीव को भारत का संघ राज्य क्षेत्र में घोषित किया गया। गोवा, दमन और दीव। तेरहवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ। तो संविधान संशोधन तेरहवें अधिनियम के द्वारा उन्नीस सौ बासठ के द्वारा नागालैंड को राज्य की श्रेणी में रखकर संविधान की प्रथम अनुसूची में शामिल किया गया तथा संविधान में अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर का को अंतः स्थापित करके नागालैंड के संबंध में विशेष प्रावधान किया गया। नागालैंड अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर का को रखकर। संविधान संशोधन चौदहवां, तो चौदहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ, इसके द्वारा पांडिचेरी को भारत का अंग तथा संघ राज्य क्षेत्र में विधानसभा तथा मंत्रिपरिषद की स्थापना का अधिकार दिया गया और अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस का जोड़कर पांडिचेरी के लिए विधानसभा तथा मंत्रिमंडल के गठन हेतु प्रावधान किया गया, अधिकार दिया गया और अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस का जोड़कर पांडिचेरी के लिए विधानसभा तथा मंत्रिमंडल के गठन हेतु प्रावधान किया गया। ये संविधान चौदहवां संशोधन अधिनियम है। अगला संविधान संशोधन अधिनियम पंद्रहवां उन्नीस सौ तिरसठ, तो पंद्रहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ के द्वारा उच्च न्यायालयों की अधिकारिता में वृद्धि की गई तथा उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति आयु को साठ से बढ़ाकर बासठ कर दिया गया। सेवानिवृत्ति आयु को उच्च न्यायालय के अधिकारिता में वृद्धि की गई और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति साठ से बढ़ाकर बासठ कर दी गई।
सोलहवां संविधान संशोधन उन्नीस तो सोलहवां संविधान संशोधन उन्नीस में यह प्रावधान किया गया। नंबर एक, राज्य की संप्रभुता तथा अखंडता की रक्षा हेतु राज्य मूल अधिकारों पर युक्तियुक्त निर्बंध लगा सकता है। दूसरा प्रावधान किया गया, किसी भी राज्य के भारत संघ से पृथक होने तथा संघ को भंग करने के प्रयास को अवैध घोषित कर दिया गया। तीसरा, संसद तथा राज्य विधानमंडल के सदस्यों को भारत की अखंडता बनाए रखने के लिए प्रभुत्व संपन्नता की रक्षा की शपथ ग्रहण करनी होगी। संसद तथा राज्य विधानमंडल के सदस्यों को भारत की अखंडता बनाए रखने तथा प्रभुत्व संपन्नता की रक्षा की शपथ ग्रहण करनी होगी। ये सोलहवें संविधान संशोधन में व्यवस्था तीन की गई। अब सत्रहवां संविधान संशोधन उन्नीस में हुआ तो सत्रहवें संविधान संशोधन उन्नीस में नवी अनुसूची में चौवालीस अधिनियम जोड़े गए तथा संपत्ति के अधिकार को स्पष्ट किया गया। यदि भूमि का बाजार मूल्य बतौर मुआवजा ना दिया जाए तो व्यक्तिगत हितों के लिए भू अधिग्रहण प्रतिबंधित। उन्नीस नवी अनुसूची में चौवालीस अधिनियम जोड़े गए और इनमें यह बताया गया, संपत्ति के अधिकार को स्पष्ट किया गया कि यदि भूमि का बाजार मूल्य बतौर मुआवजा ना दिया जाए तो व्यक्तिगत हितों के लिए भूमि अधिग्रहण प्रतिबंधित है, तो व्यक्तिगत हित के लिए भूमि अधिग्रहण नहीं कर सकते। संविधान का अठारहवां संशोधन उन्नीस में हुआ तो अठारहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस के द्वारा अनुच्छेद तीन का को जोड़कर यह प्रावधान किया गया कि संसद किसी राज्य या संघ राज्य क्षेत्र के एक भाग का गठन कर सकती है तथा पंजाब को पुनर्गठित करके पंजाब एवं हरियाणा राज्य तथा हिमाचल संघ राज्य क्षेत्र की स्थापना की गई। ये अठारहवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पंजाब को पुनर्गठित करके पंजाब और हरियाणा और हिमाचल संघ की राज्य की स्थापना की गई अठारहवें संविधान संशोधन उन्नीस में। उन्नीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस में ही हुआ। तो उन्नीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस के द्वारा निर्वाचन न्याय न्यायाधिकरणों को समाप्त करके, निर्वाचन न्यायाधिकरणों को समाप्त करके व्यवस्था की गई कि निर्वाचन संबंधी विवादों को सीधे उच्च न्यायालय में दाखिल किया जा सकता है। सीधे उच्च न्यायालय में दाखिल किया जा सकता है।
बीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस में ही हुआ। तो बीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस के द्वारा जिला न्यायालयों में न्यायाधीशों की नियुक्ति तथा स्थानांतरणों को वैधता प्रदान की गई तथा अनुच्छेद 333 का को जोड़ा गया। मतलब जिला न्यायालयों में न्यायाधीशों की नियुक्ति तथा स्थानांतरणों को वैधता प्रदान की गई तथा अनुच्छेद 333 का को जोड़ा गया। और आज के वीडियो का लास्ट है संविधान संशोधन अधिनियम इक्कीसवां, जो उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ। तो इक्कीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ कहता है कि आठवीं अनुसूची के राजभाषा की सूची में सिंधी भाषा को जोड़ा गया, जो पंद्रहवीं भाषा के रूप में सम्मिलित किया गया है। आठवीं अनुसूची के जो राजभाषा हैं उनमें उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवें संविधान संशोधन द्वारा पंद्रहवीं भाषा के रूप में सिंधी भाषा को सम्मिलित किया गया। तो ये तो अनुच्छेद 21 हुए संविधान संशोधन हुए। बार बार इस वीडियो को देखें और लाभ उठाएं। Thanks for watching.